हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है घूँघट। शालिनी को ससुराल आए चार ही दिन हुए थे। ससुराल में सभी रस्में निभाते हुए चौथे दिन किचन में चूल्हा पूजन कर शालिनी बहुत अच्छे से एक आदर्श बहू का फ़र्ज़ निभाने लगी। संयुक्त परिवार के ससुराल में सास, दादी सास, जेठ जेठानी और उनके दो बच्चे थे। शालिनी की जेठानी राधिका भी बहुत ही अच्छी थी। शालिनी के आने से दोनों बहनों की तरह प्रेम पूर्वक रहने लगी। सास भी दोनों बहुओं को एक साथ प्यार से देखकर बहुत खुश रहती थी। वैसे शालिनी के ससुराल में सब कुछ सही था। बस जेठ और शालिनी को लेकर सास ने घूंघट के साथ ही बहुत सारे नियम बनाए थे। जब भी शालिनी किचन में काम करती, तब जेठ को किचन की ओर आना मना था। जब जेठ जी शालिनी के कमरे के पास से किसी काम से भी गुजरते, तब सास शालिनी को कमरे में ही बंद रहने को कहती। जब तक जेठ जाते नहीं, तब तक शालिनी कमरे में ही बंद रहती। मतलब एक दूसरे से आमना सामना हर हाल में नहीं करना था। जेठ और छोटी बहू को अगर संयोग से आमना सामना हो भी गया तो दोनों को भागना पड़ जाता है। जेठ जी तो छलांग लगाकर भागते हैं और छोटी बहू बड़े बड़े कदम बढ़ाकर। कई बार दोनों देवरानी जेठानी हंसती भी हैं चर्चा कर कि अपने ही घर में दौड़ दौड़ कर कबड्डी खेलते हैं जेठ जी। इसी वजह से सास ने छोटी बहू को शादी के समय ही ऊपर के कमरे में शिफ्ट कर दिया था, पर किचन नीचे होने के वजह से शालिनी को बार बार किचन आना ही पड़ता था। और ज़्यादा से ज़्यादा समय किचन में ही बिताना पड़ता था। शादी के जब कुछ ही दिन हुए, शालिनी ने जेठानी से कुछ पूछने के लिए उनके कमरे में गई, तब जेठ जी नहीं थे। शालिनी की जेठानी राधिका ने शालिनी को पहली बार कमरे में आए देखकर प्यार से हाथ पकड़कर बिस्तर पर बैठा दी। इतने में दादी सास अचानक आकर ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। तब तक सास भी आ गई। दोनों मिलकर शालिनी और राधिका को खूब खरी खोटी सुनाने लगी। ये क्या छोटी बहू, तुम्हारे माँ बाप ने संस्कार नहीं सिखाए क्या? जेठ के बिस्तर में नहीं बैठते हैं और ना ही जेठ के कमरे में आते हैं। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई जेठ के बिस्तर में बैठने की? डर से शालिनी उठकर खड़ी हो गई। जैसे ही कुछ कहना चाही, तब तक राधिका ने भी दबे शब्दों में कहा, मम्मी जी, मैंने ही बैठाए थे शालिनी को। मेरे मायके में तो नहीं मानते हैं कोई ऐसे, बस जेठ के सामने सिर पर पल्लू रखती हैं। मेरे मायके में छोटी बहू, बाकी कमरे में और बिस्तर पर तो बैठते ही हैं वहाँ। दबे सुर से शालिनी ने भी राधिका की बातों से सहमत जताई। क्योंकि शालिनी के मायके में भी ये सब नहीं मानते थे कोई, फिर भी दादी सास का पारा हाई ही रहा। तुम दोनों के मायके में नंगे ही रहें कोई, मुझे मतलब नहीं है, मेरे घर में ये सब नहीं चलेगा। सास और दादी सास के इस रूप को देखकर दोनों बहुओं ने चुप रहने में ही भलाई समझी। उसी दिन दोनों बहुओं ने आपस में फैसला कर बैठी, चाहे जो भी हो बहस नहीं करेंगे, बुज़ुर्गों से साथ ही बदलाव भी लाएँगे। इसी तरह अब शालिनी जेठानी के कमरे में भी सास और दादी सास से नज़र बचाकर ही जाती थी, क्योंकि शालिनी का कमरा तो ऊपर था और किचन में खड़ी खड़ी थक जाती थी।
जब तक खाना पीना नहीं हो जाता सभी का, तब तक सुस्ताने या बैठने के लिए राधिका अपने कमरे ही ले जाती थी शालिनी को। जब कभी राधिका के साथ शालिनी को कमरे में देख भी लेती सास या दादी सास बकबक करके एक दिन गुस्सा दिखाकर खुद ही चुप हो जाती थी। दोनों बहुओं ने तो प्रण ही ले रखा था, चाहे जो बोले मुँह और कान बंद ही रखना है। सास दादी सास की सेवा सत्कार में कोई कमी नहीं करती थी दोनों बहुएँ। एक दिन किचन में शालिनी काम कर रही थी, तभी जेठ जी अपने कमरे में कुछ काम से जा रहे थे। अचानक शालिनी को देखते ही बड़े छलांग लगाकर भाग गए। अचानक भागने की वजह से जेठ के पैरों में मोच भी आ गई थी। फिर जेठानी ने बाम और गर्म पानी से सेक कर ठीक किया। एक दिन मौका पाकर राधिका ने शालिनी को समझाकर दादी सास और सास के पास भेजा। शालिनी ने दादी सास के बालों में तेल लगाते हुए कह ही दिया, दादी माँ, लिहाज नज़रों से की जाती है, बिस्तर में बैठने या कमरे में जाने से कुछ नहीं होता। जेठ जी भी तो पति के बड़े भाई तो मेरे भी बड़े भाई ही हैं ना। जब पति की माँ बाप दादा दादी सब मेरे अपने हुए। तो पति के बड़े भाई भी तो मेरे भाई ही हुए ना। जब राधिका दी मेरी बड़ी बहन जैसी हैं तो भैया जी मेरे बड़े भाई ही हुए ना। अगर मान के चलिए दादी माँ घर में कोई नहीं है और आपकी छोटी बहू की तबीयत बहुत बिगड़ जाए, तब क्या भैया जी तो छोड़ देंगे ना लिहाज के वजह से मरने के लिए? या फिर डॉक्टर के पास ले जाएँगे, या फिर भैया जी अगर खाना खा रहे हैं, घर में कोई नहीं हो, उन्हें ज़ोर से हिचकी आ गई, तब तो मैं परंपरा निभाने के चक्कर में पानी नहीं दूँगी उन्हें। इज्जत और सेवा मन से की जाती है दादी माँ। तभी जेठानी राधिका ने भी कहा, शालिनी सही कह रही है माँ, दादी माँ। अब देखिए ना, इस तरह भागने दौड़ने से आपके बेटे को चोट भी लगी, घर में ही कबड्डी खेलते हैं। जेठ बहू के पर्दे में सास और दादी सास एक दूसरे का मुँह देखने लगी। दादी सास के चेहरे में फिक्र और चिंता की लकीरें साफ साफ दिख रही थी। और सास के आंखों में अपने परिवार के लिए प्यार। उन्होंने दोनों बहुओं से कहा, जैसा ठीक लगे तुम दोनों को अपने हिसाब से मैनेज करो, पर हाँ मर्यादा में रहकर। दोनों बहुओं ने एक साथ जी मम्मी जी कहते हुए खुशी खुशी अपने कामों में लग गईं। उस दिन के बाद से कभी भी जेठ के कमरे को लेकर कुछ नहीं कहा सास ने और जेठ ने भी अपने ही घरों में कबड्डी खेलना मतलब दौड़ना, छलांग लगाना बंद कर दिया, मर्यादा और इज्जत को बचाते हुए। एक बड़े बदलाव के साथ घर से अजीब दकियानूसी सोच हमेशा के लिए बाहर हो ही गया। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।